नमस्कार, आप देख रहे हैं next nine news nation. Next nine news nation में आपका स्वागत है। इस वक्त खबर आ रही है यूपी इलेक्शन की। बता दें आपको, अगले साल की शुरुआत में होने वाले उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले वीआईपी पार्टी ने जनचेतना रैली के जरिए आगाज कर दिया है। पहले चरण की अंतिम रैली मुख्यमंत्री yogi adityanath के गढ़ गोरखपुर में करके बिहार के कैबिनेट मंत्री मुकेश सहनी ने अपनी ताकत का एहसास कराया है। उन्होंने निषाद समाज के लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि विकासशील इंसान पार्टी यूपी में एक सौ पैंसठ सीट पर चुनाव लड़ेगी। उन्होंने कहा कि वे बीजेपी के साथ गठबंधन नहीं करेंगे। सहनी ने साफ किया है कि निषाद पार्टी बीजेपी के साथ 50 सीट पर गठबंधन करेगी तो उनका साथ देंगे। गोरखपुर के चंपा देवी पार्क में मुकेश सहनी ने जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा, निषाद का बेटा निषाद के साथ रहेगा, जो निषाद के हित में काम करेगा, पूरा निषाद समाज उनके साथ रहेगा। उन्होंने संजय निषाद पर तंज कसते हुए कहा, वो आरक्षण नहीं दिला पाते हैं तो 50 सीट पर बीजेपी के साथ गठबंधन करते हैं तो हम उनका साथ देंगे। ऐसा नहीं कर पाते हैं तो हमारी पार्टी उत्तर प्रदेश में मजबूती के साथ एक सौ पैंसठ सीटों पर चुनाव लड़ेगी, जिसमें पूर्वांचल की 80 सीटें शामिल हैं। निषादों का वोट सिर्फ वीआईपी पार्टी को ही जाने वाला है। मुकेश सहनी ने कहा, मैं यहाँ किसी के साथ गठबंधन नहीं करने वाला हूँ, मैं मजबूती के साथ चुनाव लड़ूंगा। जो लोग निषाद को अपना वोट बैंक समझते हैं, आगे उसे हम कम से कम 75 और 27 में अकल आएगी। निषाद के सामने झुकना पड़ेगा, निषादों को अधिकार देना पड़ेगा। जैसा कि किसी कानून को वापस लिया गया, लोग डरे हैं, उसी तरह निषाद से नहीं डरे रहे हैं। वे लोग निषाद को हल्के में ले रहे हैं। इस बार हम लोग खेला करेंगे और खदेड़ा करेंगे। उन्होंने आगे कहा, हम मजबूती से 15% वोट लाकर 75 सीट से हराएंगे। 2024 से पहले केंद्र सरकार यह सुनिश्चित करे कि निषादों को आरक्षण मिलेगा। संजय निषाद को निषाद समाज अपना बेटा मानता है, उनके साथ है। आज मैं उनकी लड़ाई लड़ रहा हूँ, निषाद समाज का बेटा हूँ। आज यही वजह है कि निषाद समाज के लोग उनके साथ हैं। यह सही नियत और नियति से चलेंगे तो हम उनके लोग उनके साथ रह सकते हैं, क्योंकि वह लोग पार्टी नहीं चला रहे हैं, दुकान चला रहे हैं। ऐसी और खबरों के लिए बने रहिएगा next9newsnation के साथ। धन्यवाद।